Dear parents, मेरा नाम है कर्नल अमरदीप और आप देख रहे हैं The Winning Edge का डिफेंस चैनल। देश की जो बड़ी बड़ी समस्याएं हैं उनके सामने, उनके साथ ही एक और समस्या है कि Sainik School E Counselling का सेकेंड राउंड कब शुरू होगा, जो राउंड अभी कल ख़त्म हुआ है उसके आगे की क्या कार्रवाई है, इन सब पर हम बातचीत करेंगे। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको पता नहीं है कि सेकेंड राउंड में कितनी वैकेंसीज आएंगी, क्या होगा, हमारा बच्चा निकलेगा कि नहीं निकलेगा। हम उसके बारे में केवल आपको डेटा बेस्ड इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, हम उसके बारे में स्पेसिफिक नहीं बता सकते कि आपके बच्चे के 219 नंबर आए हैं, वो किसी स्कूल में जाएगा कि नहीं जाएगा, एनएसएस में जाएगा कि नहीं जाएगा। तो ये सब चीज़ों पर यहाँ चर्चा करेंगे, उससे निष्कर्ष निकालना आपका काम है। आप निष्कर्ष निकालने का काम मुझे मत मुझ पर मत छोड़िए। हमारा एक परमानेंट नंबर आता है स्क्रीन पर। पिछले तीन दिन में मेरे ख्याल से तीनों दिन मुझे साढ़े तीन से चार बजे सुबह तक जाके पेरेंट्स के मैसेजेस के जवाब देने पड़े। कारण यह है कि आप जब सवाल पूछते हैं हमारे पर एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है उसका जवाब देने की। कई लोग नाराज़ हो जाते हैं, कई लोग यहाँ तक लिख रहे हैं कि आपकी कार्रवाई ठीक नहीं है। मैंने कहा भाई कई हज़ार लोग हैं, अभी नाइन्टी नाइन थाउजेंड होने वाले हैं हमारे चैनल के सब्सक्राइबर, तो उसमें ट्रैफिक बढ़ जाता है और हम ह्यूमन बींग्स हैं, हमारी अपनी लिमिटेशन है। कई बार हम लैपटॉप पे जब आपका मैसेज एक्सेस करते हैं कई मिस भी हो जाते हैं, I accept that, लेकिन 99.9% लोगों को ये एश्योरेंस है कि हम जवाब देते हैं। सबसे बात नहीं कर पाता, लेकिन कल मैंने जैसे 15 या 17 पेरेंट्स से बात करी, ऐसे करके कई आपकी समस्या, लेकिन सीधा मत लिखें टॉक टू कर्नल लेडी, आप अपनी समस्या लिख दें, क्या पता उसका समाधान वहीं पर मिल जाएगा। कई आपके छोटे छोटे डाउट्स होते हैं कि मेरे बच्चे की डेट ऑफ बर्थ है, वो अगले उसके लिए एलिजिबल है कि नहीं है, आप खुद भी पता कर सकते हैं, लेकिन मैं सीधा लिख देता हूँ कि एलिजिबल है या नहीं है, बस वो आंसर है। इसके लिए बात करने की आवश्यकता नहीं है, समय पूरा उसमें निकल जाता है। अभी हम चलते हैं मेन मुद्दे पर। ये जो ऑल इंडिया जो Sainik School Admission Counselling है, आप इंटरनेट पे गूगल पे AISSAC करेंगे तो ये वेबसाइट खुलती है। ये उन लोगों के लिए P E S A dot N cog dot gov dot in, इस वेबसाइट का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालेंगे। उससे क्या लाभ होगा कि सेकेंड राउंड का जो शेड्यूल है थोड़े दिन में यहाँ पर लाइव हो जाएगा। और ये बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें, तो बहुत सारी चीज़ें क्या हैं, यहाँ पर ये काउंसलिंग का शेड्यूल दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। फर्स्ट राउंड दिया है, किस दिन स्टार्ट कौन सी डेट को हुआ है, रजिस्ट्रेशन फाइलिंग की चॉइस की लास्ट डेट क्या थी, सीट एलोकेशन की डेट क्या थी, रिजल्ट जब आया उसके बाद एक्सेप्ट करने की, रिकंसिडर करने की और एग्जिट करने की लास्ट डेट क्या थी। उसके बाद डॉक्यूमेंट और मेडिकल का जो पंद्रह तारीख यानी कि मंडे से शुरू होगा, उसका डेट आया आठ बजे से, and last date for document submission and fees submission is twenty seventh April. तो सबसे पहले जो बड़ा सवाल है, पहले हम सेकेंड राउंड की बात करेंगे, उसके बाद फर्स्ट राउंड की बात करेंगे। तो ये जो ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल लिखा है ये एक महत्वपूर्ण दिन है। इसमें <laughs> पलासी का दूसरा युद्ध नहीं शुरू हुआ था, इसमें जो Sainik School Admission Counselling का पहला राउंड टोटलिटी में खत्म हो जाएगा।
होता क्या है, आपने 12 तारीख तक आपने चॉइस कर दिया, एक्सेप्ट कर लिया, रिकंसिडर कर लिया और एग्जिट कर दिया। केवल एक्सेप्ट करने से जितनी वैकेंसी भर गई है वो बताऊंगा कहां पर गई हैं। अब वही लास्ट वैकेंसी अवेलेबल नहीं है, कारण एक्सेप्ट करने के बाद कुछ लोग मेडिकल में रिजेक्ट हो जाएंगे। मैंने ही अपने एक बच्चे का वीडियो डाला है, वो बच्चा आरएमएस बैंगलोर और sainik school घोड़ाखाल के लिए दोनों के लिए सिलेक्ट हो गया। मान लीजिए वो sainik school घोड़ाखाल ज्वाइन कर लेता है तो आरएमएस बैंगलोर की एक सीट खाली होगी। और जो आरएमएस वाले पूछ रहे हैं हमारी सेकंड लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी, लेकिन आरएमएस बैंगलोर के पास ऑलरेडी 50-60 लोग रिजर्व में हैं, उनके नेक्स्ट वाले को कॉल आ जाएगा कि भाई वो तो आए नहीं, तुम आ जाओ। इसलिए वहां भी 26 अप्रैल को लास्ट डेट दी हुई कि भाई रिपोर्ट करो। जो रिपोर्ट नहीं करेगा उनको फिर से कॉल करेंगे, 4-5 दिन के बाद वो रिलीज प्रिंसिपल साहब कहेंगे सीट को नेक्स्ट बंदे को दे दो। तो सेकेंड लिस्ट नहीं आएगी, लेकिन जो पहली बार में रिजर्व है जिनका मेरिट में नाम नहीं आया, शायद उनको खुशखबरी मिल जाए। एक सीट तो मैंने आपको बता ही दिया कि भाई एक सीट खाली होगी। अब कुछ लोग मेडिकल में रिजेक्ट होंगे, ज्यादा नहीं होंगे। मान लीजिए एक स्कूल में 80 बच्चों ने जाना था, 3 लोग मेडिकल में रिजेक्ट हो गए और 3 लोग डॉक्यूमेंट्स नहीं जमा कर पाए और 4 लोगों ने फीस ही नहीं जमा करी। सब कुछ होने के बाद भी 4 और 3 7 और 3 10, तो 10 वैकेंसी इस प्रकार से 300 350 वैकेंसी कुछ पहले से ही खाली हैं, कुछ भरी नहीं है। तो इस प्रकार काफ़ी सारी वैकेंसीज। मेरा अनुमान ये है कि क्लास 6 की 4500 वैकेंसीज हैं मान लीजिए, तो इसमें से 3500 भर गई तो 1000 वैकेंसी Round 2 में चली जाएंगी। पिछले वाले उसमें भी ऐसे कुछ चल रहा था। अब Round 2 वालों ने क्या करना है, 27 से पहले <laughs> प्रे करना है, लेकिन प्रे के साथ साथ डेटा को स्टडी करना है। वो क्या स्टडी करना है मैं बताऊंगा। यहां पर जब आप स्कूल इंफॉर्मेशन में जाते हैं, यहां पर जब आप स्कूल इंफॉर्मेशन में जाएंगे, e counselling Schedule आ गया, यहां पर स्कूल इंफॉर्मेशन है, बड़ा तगड़ा काम है। स्कूल वाइज कट ऑफ है यहां पर, और कट ऑफ में आप पता कर सकते हैं। जैसे हम क्लास नाइन्थ का लेते हैं, लोग कहते हैं आप क्लास नाइन्थ का करते नहीं है, और टाइप ऑफ स्कूल तो sainik school से ही है। राउंड कौन सा है, राउंड अभी 1 ही हुआ है, और स्कूल जो पहला स्कूल आएगा उसको सेलेक्ट कर लेते हैं। मान लीजिए नगरोटा जम्मू का है, और कौन सी कैटेगरी है, अभी आप जम्मू के रहने वाले हैं तो आपने होम स्टेट करना है, बाहर किसी भी कैटेगरी के हैं तो अदर स्टेट करना है, और यहाँ सर्च बटन दबाना है। आप देख लीजिए जी, क्लास नाइन्थ में गर्ल्स के मार्क्स दिए हैं, यहाँ पर आए हुए हैं बॉयज के 336, 290 और 372। अस्सी एस सी कैटेगरी 290 पे चला गया। यदि आप एससी हैं, आपके 289 मार्क्स हैं, 287 मार्क्स हैं, और यहाँ पर अभी वैकेंसीज भी बताएंगे। यहाँ पर क्या आएगा, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या आने वाला है, सीट मैट्रिक्स आने वाला है। तो सीट मैट्रिक्स जब आएगा, ये क्लास नाइन्थ की चलते हैं, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं जी सैनिक स्कूल्स, क्योंकि न्यू sainik school में है ही नहीं, 2024 ही आ जाएगा सीट मैट्रिक्स।
जब आप सर्च बटन दबाएंगे तो यहाँ पर सीट मैट्रिक्स आ जाएगा कि किस स्कूल में कितनी सीटें खाली हैं, अभी क्या बता रहा है। तो इस प्रकार आपको पता लग जाएगा कि मेरे बच्चे के दो सौ सतासी नंबर हैं और मेरे बच्चे नगरोटा में एससी कैटेगरी दो सीट भी खाली हैं या एक सीट खाली है। ये आपको अगले राउंड की चॉइस करने में मदद करेगा। अब सेकंड राउंड के जो बड़े-बड़े क्वेश्चंस थे वो ये थे। बड़े-बड़े सवाल क्या थे जी कि क्या हमें पूरी दस चॉइस दोबारा भरनी है? यस। अगर आप क्लास सिक्स वाले हैं क्या आपको चौदह चॉइस एनएसएस की दोबारा भरनी है? यस। ये करिएगा। कुछ लोगों ने इस बार भी छह ही भरी, किसी ने कहा तीन ही भरी, कई ऐसे भी बहादुर हैं मेरी तरह जिन्होंने कहा बस Sainik School नगरोटा ही लिखेंगे, हमने और कुछ करना ही नहीं है। तो कंप्यूटर बेचारा भी कंफ्यूज हो जाएगा। अब भारतीय हैं हम, हम अपने अपने देश में इंडिपेंडेंट देश हैं, कुछ भी कर सकते हैं। तो ये आपने करना है। और ये मैंने वेबसाइट इसलिए बताया कि बहुत सारे लोग हैं जिनकी संख्या दस से पंद्रह हजार है जिन्होंने पहले राउंड में रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया। किसी ने कहा मेरे बच्चे के तो दो सौ चौदह नंबर हैं, कहीं तो लगेगा नहीं। उसने कहा राउंड पहले राउंड में, और कईयों को पता ही नहीं था। तो आपने अभी सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन करना है। और अब उन्होंने जब दो सौ चौदह नंबर वाले ने देखा कि एक सौ अस्सी वाले का भी मेरी कैटेगरी वाले का राउंड वन में सिलेक्शन हो गया है, इनकी तो हाई तौबा मच गई होगी। इसलिए मैंने कहा है चाहे आपका नाम आएगा, जितने भी नंबर है, अगर आपके बच्चे ने क्वालिफाई किया है, आप e counselling में हिस्सा ले लीजिए ना। एक प्रतिशत किस्मत भी <laughs> उसको दीजिए कि क्या पता कंप्यूटर में ऐसा कॉम्बिनेशन हो, इस प्रकार से लोगों ने चॉइस भरी हो कि आपके बच्चे का नंबर आ जाएगा। कहाँ आएगा, किस स्कूल में आएगा, बहुत बड़ी वो है। अब मैं बताता हूं क्यों सीटें खाली रहने वाली हैं। वो सीटें खाली क्यों रहने वाली हैं कि आपने चाहा था एसएस कुंजपुरा, आपको मिल गया एसएस रेवाड़ी। ये केसेस बहुत हैं। हजार सीटें तो मैं बता दिया <laughs> उस तरह से। ये जो दुखी आत्माएं हैं बेचारी, जिनको आपके मन मानसिक उसके उससे नहीं मिला, जिनको शांति नहीं मिली है। कई कह रहे हैं जी हम जम्मू के रहने वाले, हमें कड़ा कुट्टम मिल गया, हमें कालीकिरी मिल गया, हमने नहीं भेजना। ये लोग क्या कर रहे हैं, रिकंसिडर। और रिकंसिडर करने वालों की संख्या can be as high as fifty percent. तो जो साढ़े तीन हजार सीटें भरी हैं उसमें से भी ग्यारह बारह सौ सीटें ऐसी हैं जो खुश नहीं हैं। हमें खुश करना बड़ा मुश्किल है, सही मैं बता रहा हूं, <laughs> भारतीयों को क्या, ह्यूमन बींग्स को खुश करना बड़ा मुश्किल है। ये हैं आपके जो बचाव में आएगा। तो उस Round 2 में हजार प्लस डेढ़ हजार और लगा लो, दो हजार और लगा लो, कम से कम तीन हजार के करीब सीटें भी खाली हो सकती हैं, अपर लिमिट।
दो सवा दो हजार तो होंगी ही होंगी, क्योंकि रिकंसिडर वाले बहुत हैं। फिर कल एक मैडम से बात हुई कि हमारे बच्चे का हो गया लेकिन हम भेजेंगे ही नहीं, हमने नहीं भेजना। उनके बेटे ने हाय तौबा मचा दी कि sainik school में तो रगड़ाई होगी, बिल्कुल होगी जी, वहाँ पढ़ाई ठीक नहीं होती, वहाँ खाने को नहीं मिलता, ये नहीं मिलता, वो सब उसने जाना ही नहीं, उसके पैर हाथ पैर कहाँ पर हैं अभी। तो जो मिट्टी के शेर हैं वो भी भाग जाएंगे। और कुछ लोग हैं जब ज्वाइन करेंगे, अभी जुलाई से जब सेशन स्टार्ट होगा, पहले सप्ताह में उन्होंने वंदे भारत करके भाग जाना है, वो भी दस बारह सीटें सातवें राउंड में भी जाके खाली मिलेंगे आपको। तो इसलिए मैंने कहा है आप हिम्मत ना छोड़ें, लेकिन सारा बोझ मेरे पे मत डाल दें। आप बताओ किस स्कूल में होगा, हमारे बच्चे का होगा कि नहीं होगा, मैं नहीं बता सकता हूं, ये आपको हिट एंड ट्रायल करता ही रहना पड़ेगा। अब Round 2 में लोगों के डाउट क्या क्या हैं, जितने पिछले दिनों में सवाल जवाब आए हैं उन सबके मैं सवाल जवाब देता हूं। सबसे पहला जो Round 1 वाले हैं, हमारा आपके बच्चे का सिलेक्शन है, उसमें लिखा है no school has been allocated to your child, that means round 1 में मेरिट में बच्चा नहीं आया, तो हमारे को कह रहे हैं रिकंसिडर ऑप्शन ही नहीं आ रहा। अरे आप अभी सिलेक्ट ही नहीं हो, आपका क्या रिकंसिडर करोगे। तो जो जिनका Round 1 में मेरिट में नहीं आया है वो सीधा ही Round 2 में पहुंच जाएंगे ऑटोमेटिकली। लेकिन सीधा पहुंच जाने का मतलब ये नहीं कि भाई जो आपने चॉइसेस भर दी थी Round 1 में, उसी अगर आप नहीं चॉइस चेंज करते वही पकड़ लेगा कंप्यूटर। Round 2 जब शुरू होगा, शुरू होने का तिथि 1 मई से पहले नहीं होगा, कारण मैंने बता दिए। 27 तारीख को तो यही कार्रवाई चलेगी, वो बताऊंगा अभी Round 1 के जब कहानी करते हैं कि कैसे सीटें किस दिन क्या होने वाला है। वो कहां चलेंगे, सीधा Round 2 में। अब Round 1 वाले जो मेरिट में आ गए थे, जिन्होंने रिकंसिडर दबाया, वो भी Round 2 में ऑटोमेटिकली आ गए क्योंकि इनका रजिस्ट्रेशन पहले। तीसरे जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया था वो रजिस्ट्रेशन करा के अभी Round 2 में आएंगे। तो ये तीन प्र-, प्रकार के लोग Round 2 में आ गए। अब हैं शेरों की कहानियां सुनिए। मेरे बच्चे का चंद्रपुर में हो गया है, हमें सतारा चाहिए, तो हमने रिकंसिडर दबा दिया, लेकिन अब हमें डर लग गया है, तो क्या Round 2 में हमें वापस चंद्रपुर भर सकते हैं? पक्का भर सकते हैं, लेकिन मिलेगा या नहीं मिलेगा इसकी गारंटी नहीं है। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2 यह है कि मैंने एक्सेप्ट कर लिया है और मेडिकल में मेरा बच्चा रिजेक्ट हो जाता है, तो क्या मैं Round 2 में हिस्सा ले सकता हूं? नहीं ले सकते। एक्सेप्ट वाले करने वाले और एग्जिट करने वाले, उनके लिए e counselling का कहानी खत्म है, बारी बारी नहीं जा सकते। तो ये चीजें आपको समझनी है, ये चीजें बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि Round 2 में ये तीन कैटेगरीज ही जाएंगी, बाकी लोग नहीं जाएंगे। एक बार आपने एक्सेप्ट कर लिया फिर झेलिए, आपका नहीं मन कर रहा है। अब एक और हैं जो सब कुछ करके Sainik School जब पहुंचते हैं अब गेट के पास कुत्ता घूम रहा है, कूड़ा पड़ा है, अंदर जाके आपको अच्छी फीलिंग नहीं आती है। बिल्कुल मोटिवेटेड गए थे, लेकिन वहाँ पर का एनवायरनमेंट देख के वो क्यारियाँ ठीक से नहीं है। मेरे जैसा बंदा हो तो अगर टर्न आउट देखेगा ठीक नहीं मैं तो भाग जाऊँगा। ये लोग भी सीटें सब कुछ होने के बाद भी फीस जमा करने से पहले रुक के आ जाएंगे। तो कई प्रकार की <laughs> जातियां प्रजातियां हैं जो Round 2 में पहुंचेंगी, तो ये आपने ध्यान रखना है। इसी प्रकार जब Round 2 का यहाँ पर टाइमलाइन आ जाएगा, Round 2 ऐसे चलेगा, फिर राउंड 3 होगा, राउंड 4 होगा, राउंड 5 होगा, राउंड 6 होगा, राउंड 7 होगा। कई लोग अभी भी मुझसे पूछ रहे हैं कितने राउंड होंगे, तो टोटल 8 राउंड्स होंगे। और इस सबको बताने के लिए एक एसओपी है। एसओपी कहाँ से डाउनलोड करनी है, अब मैं किसी को एसओपी नहीं भेजूंगा। आधा मेरा दिन एसओपी भेजने में जाता है, वो बता रहा हूं कहां पर है। इसको हटा लेते हैं। <clears throat> ये जी, यहां नोटिसेस लिखा है, यहां गाइडलाइंस एंड एसओपी लिखा है, ये लीजिए एसओपी, और यहां सीधा डाउनलोड दिया हुआ है इसमें, ये आ जाएगा। ये एसओपी है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, कार्रवाई कैसे होता है। जैसे आप, अ, केएफसी में जाते हैं, उनके एसओपी है कि बंदा आएगा, पहले पे करेगा, हम उसको पर्ची देंगे, उसका वहां पर नंबर आ जाएगा, फिर जब सामान आएगा नंबर आ जाएगा फ्लैश बोर्ड पे, अपना सामान ले जाओ, सेल्फ सर्विस है, एसओपी बोलता हूँ। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएंगे, पहले रिसेप्शन पे पर्ची बनाओ, फिर अपने डॉक्टर साहब के पास जाओ, वहाँ वेट करो, फिर वहाँ से पर्ची लेके डिस्पेंसरी में जाओ, दवाइयाँ लो, उनकी एसओपी है। ट्रेन की एसओपी अलग है। अब अगर आप शताब्दी में ट्रैवल करें, टिकट खरीदे, शताब्दी में बैठे, टिकट चेक होगी, एसओपी का हिस्सा है। आप टिकट नहीं लेके गए, वो आपको निकाल देगा, जुर्माना लगा देगा। फिर वहां पर स्टाफ आ जाएगा, आपको खाना खिलाएगा, सॉफ्ट ड्रिंक पिलाएगा, चाय पिलाएगा, उनकी एसओपी का हिस्सा है। फिर जब ट्रेन रुक जाती है, ट्रेन पूरी खाली होगी, उसको सफाई होगी और उसको फिर चेक करेंगे, इंस्पेक्ट करेंगे। इस प्रकार के स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स हैं जिसके हिसाब से बड़ी-बड़ी संस्थाएं काम करती हैं। तो ministry of defence Sainik school society एक बहुत बड़ी संस्था है, इतने पेजेस की एसओपी है, सब कुछ है इसमें। अभी जो एक पूरी कैटेगरी ऑफ पीपल है, मैंने भी देखा, हमारे एक बच्चे के इंग्लिश में 111 नंबर दिखा रहा है उसके <laughs> पॉइंट, उसमें ज्वाइनिंग में जो लेटर आया है, ये बड़ा कर लेते हैं इसको, जो उसका सिलेक्शन के लिए प्रोविजनल कॉल लेटर आया है, ये Round 1 में अभी जाने वाले हैं, उसको प्रोविजनल कॉल लेटर बोलते हैं। उसमें इंग्लिश में छठी क्लास के बच्चे को 111 और मैथ्स में उसको दिए हुए हैं 47 नंबर। आपको भी पता है कि कौन से मार्क्स किसके हैं। पीछे कहीं ना कहीं ह्यूमन बींग्स बैठे हैं जो इस प्रकार की गलतियां करते हैं। इस प्रकार की कोई भी आपको शिकायत है, एसओपी में एनटीए का ईमेल आईडी दिया है, और अगर आप ज़्यादा हीट रेज करना चाहते हैं, D G at the rate N T A dot A C dot in, ये जो डीजी साहब का ईमेल आईडी है, डीजी साहब बहुत बड़े व्यक्ति होते हैं, उनको आप बेकार बेकार की मेल भेज के तंग ना करें। अब कहीं कह रहा जी उसका दो सौ सैंतालीस वाले का हो गया, मेरा दो सौ सड़सठ है, मैं भी ओबीसी हूँ, वो भी ओबीसी है, उसका हो गया, मेरा नहीं हुआ। मैंने होता है क्या वो आपके प्रदेश क्या कहते हैं, नहीं वो मध्य प्रदेश का, उत्तर प्रदेश का। अरे आप क्यों इस प्रकार का झगड़ा कर रहे हैं? किसी भी स्कूल में अदर स्टेट वाले हैं उनका नंबर फिक्स्ड है। आपकी लड़ाई अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं, उत्तर प्रदेश की ओबीसी कैटेगरी वालों के साथ हैं, जो मध्य प्रदेश का उसका मध्य प्रदेश वालों के साथ। उत्तर प्रदेश का डिफेंस उत्तर प्रदेश के डिफेंस वालों से कंपीट करेगा, मध्य प्रदेश का मध्य प्रदेश के डिफेंस वालों से कंपीट करेगा। तो जब आप स्कूल का कट ऑफ देखेंगे आपको लगेगा other state OBC cut off दो सौ सैंतालीस गया, लेकिन भाई साहब आप स्टेट देख लेते यहाँ एमपी लिखा होगा। तो जब चेक करेंगे आपने अपनी स्टेट के हिसाब से चेक करना है। घोड़ा खाल है और आप उत्तराखंड के रहने वाले हैं, आपके लिए होम स्टेट है, लेकिन होम स्टेट में भी एससी की लड़ाई एससी से है, एसटी की एससी से है, एसटी से है, डिफेंस की डिफेंस है, जनरल वाले की जनरल वाले से, ओबीसी की ओबीसी से। अपनी अपनी कैटेगरी अपने अपने वर्टिकल में आपने रहना है। तो कई बहुत ज़्यादा तंग थे, उन्हें लगा कि पूरी सरकार उनके पीछे पड़ गई है और उनके बच्चे को sainik school में नहीं लेना चाहती। फिर जब मेरे से बात हुई उनकी तो भाई साहब का थोड़ा बीपी डाउन हुआ। नाम मैं किसी का नहीं था, मुझे नाम पता भी नहीं है, लेकिन इस प्रकार की समस्याएं आती है। फिर ये कह रहे जी हमारे बच्चे का सिलेक्शन हो गया है, लेकिन उसका जेंडर मेल की जगह उसके जो कॉल लेटर उसमें फीमेल लिखा हुआ है। ये सब sainik school सोसाइटी जिस स्कूल के लिए आपका सिलेक्शन हुआ है सारी डिटेल यहाँ पर, यहाँ स्कूल इन्फॉर्मेशन लिखा है, स्कूल की सारी वेबसाइट्स है, उनका ईमेल आईडी, आप ईमेल डाल दीजिए। एनटीए ने आपको जवाब नहीं दिया कोई बात नहीं है, स्कूल ने जवाब नहीं दिया कोई बात नहीं है। कल जब आप इसको लीगल उस पर जाते हैं, आरटीआई के लेवल पे जाते हैं, कोर्ट केस के लेवल पे जाते हैं, तो ये चीज़ें आपका साक्ष्य के रूप में स्वीकार की जाएंगी। आपने बोलना है कि भाई साहब मैंने तो समय रहते बता दिया था, इन लोगों ने जवाब नहीं दिया। तो फिर sainik school सोसाइटी और नेशनल टेस्टिंग एजेंसी बाध्य हैं आपकी बात मानने के लिए। और अगर आपको बड़ा स्ट्रांगली लगता है हमारे देश का संविधान कानून इतना तगड़ा है कि एक साल बाद भी अगर आपका केस प्रूव हो जाता है आपके बच्चे को सीट दी जाएगी। इस बात पे हमेशा भरोसा रखें। सिस्टम आपका दुश्मन नहीं है, लेकिन सिस्टम में ह्यूमन बींग्स हैं, एरर्स करते हैं, वो वहां से गलतियां हो सकती हैं। ये सब आप मेल कर दीजिए, पक्का मेल करिए। कोई कह रहे हैं आपके कहने से फर्क पड़ेगा, अरे मेरे तो मेरे घर वाले नहीं सुनते <laughs> वो sainik school सोसाइटी वाले क्यों सुनेंगे? मेरे बच्चे मेरे हाथ से नहीं है, वाइफ को बोलो भाई ये कर दो, कहता नहीं नहीं अभी आप रिटायर्ड हो खुद करो। तो मेरी ये स्टेटस है जी, मैं बताना पड़ रहा है ताकि आप मेरे पे ज़्यादा भी भरोसा ना करें। मैं आपको अंग्रेजी लिख के दे सकता हूँ, ठीक कर सकता हूँ, सारी नहीं लिख पाऊंगा लेकिन गाइड तो कर सकता हूँ। आरटीआई का फॉर्मेट चाहिए, किसको भेजना है वो मैं बता सकता हूँ, उसका मैंने वीडियो भी बनाया, एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट बना है, वो भी आप ले सकते हैं। अपनी लड़ाई स्वयं लड़े, आत्मनिर्भर बने, डी आई वाई बोलते हैं उसको, do it yourself. तो please do it yourself. Email ID यहाँ पर मिलेगा आपको, इस एसओपी में सब कुछ है, एसओपी पढ़ डालिए।
अब चलते हैं जी राउंड वन में। राउंड वन में क्या हो रहा है, इसको हम आउट कर देते हैं। यहाँ पर काउंसलिंग प्रोसेस का जो है, काउंसलिंग का शेड्यूल आया हुआ है और लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स है। मुझे लगता नहीं कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट अभी लाइव हुआ है। ये जो पंद्रह तारीख की डेट है, ये वीडियो आप चौदह को देख लेंगे, आज जब मैं बना रहा हूँ आज ये लाइव हो जाएगा, तो ये आप देखिएगा पंद्रह से शुरू होगा। कईयों की अभी तक मेल आ भी चुका है कल से, हमें तो स्कूल से कॉल नहीं आया, हमें कुछ नहीं हुआ। अभी तक क्या था, एक लाख से ज्यादा बच्चे ने क्वालिफाई किया था। लेकिन अब मान लीजिए नगरोटा, आज क्या नगरोटा की बात कर रहे हैं, तो नगरोटा में इस समय क्या चल रहा है sainik school में। नगरोटा में मान लीजिए जी 83 सीट्स थी या 67 जितनी भी है, उन 83 बच्चों में से कम से कम 67 के नाम प्रिंसिपल साहब के पास, क्लर्क के पास पहुंच गए और क्लास नाइन के 10 या तेरह बारह बंदे थे, इन बारह के नाम पहुंच गए। अब इन्होंने कुछ नहीं करना है, इनकी पूरी टीम लगेगी, इन 67 और 12 लोगों से संपर्क किया जाएगा। आपने मोबाइल नंबर ही आपका गुम गया है, आपने चेंज नहीं किया तो फिर कॉल नहीं आ सकता, फिर मेल आ जाएगा। और नहीं आता है तो आप मेल कर दीजिए, स्कूल को बताइए भाई मेरा संपर्क चेंज हो गया है, मुझे इस नंबर पे कॉल किया जाए, पक्का पढ़ेंगे, क्योंकि अभी डेटा बहुत नैरो डाउन हो गया, उन्हें केवल अस्सी नब्बे कॉल करने हैं दो तीन दिन में, और वो बताएंगे। पंद्रह से शुरू का मतलब नहीं कि सारे लोग पंद्रह को ही अपने दिए हुए हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे। यहां पर भी एक मैडम का आया कि हम अपने गवर्नमेंट हॉस्पिटल गए, उन्होंने मना कर दिया है, हम करेंगे नहीं। एसओपी के अंदर किस स्कूल का कौन सा डिपेंडेंट हॉस्पिटल है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल दिया हुआ है नाम, वो तो पढ़िए ना आप। मुझे कह रहे हैं आप पढ़ के बता दो, सर मैं नहीं बता सकता, इतना समय नहीं है इंडिविजुअल क्वेरीज को करने, जब एसओपी यहां वेबसाइट पे है। Please do that. अब क्या करना है, पंद्रह से सोलह सत्रह अठारह कईयों को कॉल आ गया। एक मैडम का आया है, एक भाई साहब का कॉल आया कि सर हमें स्कूल से कॉल आया अंबिकापुर से और हमें बताया कि अट्ठारह को हमने डॉक्यूमेंट लेके पहुंच जाना है। अब लोग कह रहे हैं पहले हमने स्कूल जाके डॉक्यूमेंट चेक कराने की पहले एमएच जाना है, यहाँ एसओपी में लिखा है पहले आप मेडिकल फॉर्म डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर डाउनलोड में दिया हुआ स्कूल इन्फॉर्मेशन के नीचे ही वो उसमें लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट दिया, वहां से फॉर्म डाउनलोड करें। नहीं होता है तो एसओपी में पूरा मेडिकल है, उसका प्रिंट ले लें, उसकी दो कॉपियां करा लें और उसको लेके आप दिए हुए हॉस्पिटल पहुंच जाएं। उसके साथ जो बाकी डॉक्यूमेंट है, चेकलिस्ट है, आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट है, आधार कार्ड है, प्रोविजनल टीसी है और बच्चे का जो मेडिकल है, मेडिकल कंप्लीट हो गए आपने स्कूल में पहुंचना है। तो इस सारे कागज लेके आप दिए हुए समय पर स्कूल के गेट पे पहुंचेंगे। स्कूल खुला होता है, स्कूल कहेगा भाई साहब ये आप मेडिकल अट्ठारह को कराएं और सत्ताईस से पहले फीस लेकर मेरे पास पहुंच जाएं। वो आपको कॉल करके उनके हेड क्लर्क बताएंगे, उनके काउंसलर बताएंगे, चले जाइए। स्कूल में जाएंगे, आपने डॉक्यूमेंट चेक करा लिया, सब कुछ वेरीफाई करा लिया, मेडिकल का आपका सब चेक हो गया, बिल्कुल ठीक है। उनके क्लर्क बोलेंगे, हेड क्लर्क, कि भैया आप जाएं और यहाँ फीस जमा करके अपने घर वापस चल जाएं। बच्चे को वहां नहीं छोड़ना अभी।
जब ये सब कार्रवाई हो जाएगी, इसके भी तीस एक दिन के बाद आपको ज्वाइनिंग इंस्ट्रक्शन या ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा, बड़ा लंबा चौड़ा। कितने निकरे लेके आने हैं, कितने सॉक्स लेके आने हैं, कितने अंडरवेयर बनाने लेके आने हैं, कितने कपड़े लेके आने हैं, बॉक्स लेके आना, सब चीज़ दिया होता है। फौज का जो काम है इतना बढ़िया है। तब आपने वो सामान इकट्ठा करना है और बेटे का <laughs> दहेज लेके आप पहुंच जाना है sainik school में, उसको जमा करा के आ जाना है। इस दौरान भी कई लोगों के हाथ पैर फूलेंगे। कई मेरे जैसे रिश्तेदार हैं, सीनियर फौजी, वो कहेंगे अरे मत भेजो, बेकार है। तो बंदा फीस भी जमा कराया, अब फिर ये लोग भी वैकेंसियाँ खाली होती रहेंगी, इसीलिए सातवें आठवें राउंड तक काफ़ी <laughs> बाजार में हलचल रही। Have faith. कई हैं बिल्कुल, मेरे पास कई बच्चे आते हैं, वो ऐसे शेर हैं कि आज ही सीधा ही आर्मी के चीफ ही बनने लायक है, इतना कॉन्फिडेंट है। कुछ बड़े बच्चे आते हैं, नौवीं में जाने वाला है, लेकिन उसके पैर कांप रहे हैं, मुझे लगता नहीं वो टिकेंगे। Sainik School में पहले सात दिन, पहला महीना, पहले तीन महीने बड़े क्रूशल होते हैं, रगड़ाई होती है, दौड़ा दौड़ा के उनकी जान ली जाती है, उनका पूरा रूटीन तहस नहस कर दिया जाता है, टिक गया तो टिक गया। इसलिए ये जो समय है, जिन जिन के बच्चे निकल गए हैं, जिनको है उनको भाई अभी रॉकेट बना दो। मार्क माय वर्ड्स, शुरू के दिन बहुत डिफिकल्ट होंगे। रैगिंग नहीं बोलते उसको, वो रूटीन ही, फौज में रैगिंग करने की जरूरत नहीं है। आठ किलोमीटर अगर वैसे ही दौड़ाया जा रहा है आपको रैगिंग करने के लिए, ना रैगिंग करने वाले में हिम्मत है, ना आप में रैगिंग सहने की हिम्मत है। रूटीन ही इतना टफ है। वो उठ रहा है सुबह साढ़े चार बजे, सो रहे रात को ग्यारह बजे, नींद से भरे रहते हैं हम लोग हमेशा। तो ये कहना कि वहां पर जाके मोर पंख से आपके बच्चे को हवा की जाएगी, नहीं की जाएगी। हाँ तो भाई प्लीज़, कुछ कह रहे हैं मुझे तो अपने बच्चे को आईआईटी भेजना, तो मैंने कहा फिर Sainik School की तैयारी कराइए, आप पक्का एग्जाम दीजिए, मत भेजिए ना। Sainik School एनडीए की तैयारी करा रहा है, फौज में भावी अफसरों की तैयारी करा रहा है, उनके अलग रिक्वायरमेंट्स है। आईएएस नहीं बनाएंगे वो, लेकिन डिसिप्लिन देंगे। अगर बारहवीं तक बच्चा तीर की तरह सीधा रह गया, कोई उल्टी पुल्टी इधर उधर की आदतें नहीं पड़ी, वो आईएएस भी बन जाएगा। ये सोचना आपका काम है। <clears throat> और कुछ वैकेंसियां जो मिलिट्री स्कूल खाली कराएगा, कई बच्चे हैं जो Sainik School मिलिट्री स्कूल में निकल गए हैं। और सबसे अच्छी बात क्या है कि जो घोड़ाखाल में निकला है वही बेंगलोर में निकला है, वही अजमेर में निकला है, तो घोड़ाखाल की भी कई सीटें सेकंड राउंड में खाली होंगी। कारण क्या है, छब्बीस अप्रैल तक मिलिट्री स्कूल का ज्वाइनिंग डेट है। तो इसलिए मैंने कहा बहुत सारे सत्ताईस तारीख को रिविलेशन होने वाला है, बहुत सारे चमत्कार होने वाले हैं। और प्रिंसिपल साहब जो बच्चे आ गए उनको कह दें भाई फीस, अब मैंने कहा था सिक्सटी सेवन बच्चों का नाम गया था, उसमें चालीस ही बच्चों ने मेडिकल डॉक्यूमेंटेशन फीस करी है, तो सिक्सटी सेवन में से भी सत्ताईस वैकेंसी Round 2 में चली गई, कोई भी स्कूल हो कैटेगरी के हिसाब से। ये नहीं कि सत्ताईस सारी ओपन कैटेगरी में चली गई, एससी की एससी में जाएंगी, एसटी की एसटी में जाएंगी, ओबीसी की ओबीसी में जाएंगी। कईयों को फीस ज़्यादा लग रही है, तो कह रहे हैं यार निकल तो गया बच्चा पर भेज नहीं पा रहे हैं। इस मामले में जो एनएसएस है, एनएसएस ये अभी नए new kid on the block हैं, इसमें एक वाले को भी कॉल आ गया जी। थोड़ा से ज़्यादा पैसे एनएसएस भेज दो, उसका कारण मैंने कईयों को फ़ोन पे बताया। एनएसएस में 19 जो पुराने वाले थे उनका मेरिट लिस्ट है, उसके हिसाब से आप सेलेक्ट करें जो आपकी स्टेट के नज़दीक पड़ रहा है। और कोई ये जेल नहीं है, एक साल बच्चे का मन नहीं लगा निकाल लो, ट्रस्ट में कोई आपके पीछे भारतीय सेना नहीं पड़ जाएगी क्यों निकाल लिया बच्चे को, नहीं लग रहा दिल, नहीं बच्चा कोप अप कर पा रहा है, बच्चे की जान मत लीजिए। लेकिन एक साल उसको करके देखिए, आपको नहीं समझ आएगा वापस अपने स्कूल में ले आइए। मैंने जैसे बताया कि मैं तो केंद्रीय विद्यालय में पढ़ के एनडीए चला गया। मेरे पास आज से डेढ़ साल पहले दो लड़कियां आई थी जो यूट्यूब पे <laughs> कोर्स करके एनडीए में निकल गई। तो इतना भी कोई महान काम नहीं चल रहा है। ये आपके अपनी अपनी वो है कि अरे भेजना है, प्रेस्टीज का इशू है, परिवार में थोड़ा वो होगा, या कुछ बच्चों से वाकई तंग है, सुपारी <laughs> दे के ठिकाने लगाना चाहते हैं, बहुत सही जगह है। जितने उसने बदमाशियां करी हैं वो एक महीने के अंदर सबके ऊपर प्रेस चल जाएगी और बच्चा बिल्कुल तीर हो जाएगा। पढ़ाई का स्टैंडर्ड अच्छा है, खेल का स्टैंडर्ड अच्छा है, खाने का स्टैंडर्ड अच्छा है, एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन उसको मैनेज कर रही है। जहाँ जहाँ पर ह्यूमन बींग्स हो गए वहाँ पर ह्यूमन फॉलीज बोलते हैं, हमारे अपनी कमियाँ वो होंगी। किसी के वार्डन साहब का बिहेवियर ठीक नहीं होगा, किसी का थोड़ा बहुत छोटे, इन सबको चलने दीजिए। सड़क पर आप रेड लाइट पर खड़े होते हैं फिर भी एक स्कूटर वाला निकल जाता है, आप गालियाँ दे रहे होते हैं, तो ऐसे शेयर सब जगह है, तो यहाँ पर भी हैं, लेकिन यहाँ पर उनकी संख्या कम है और यहाँ पर कुछ ज़्यादा तीतर बनता है तो सरकार उसको निकाल के बाहर भी फेंक देती है। तो ये फ़ायदा है। बाकी भेजना नहीं भेजना, और एक मेरा वीडियो बहुत ही तगड़ा है कि क्यों छोड़ देते हैं sainik school बच्चे, वो वीडियो पक्का देख लें, या तो आपकी हिम्मत बढ़ जाएगी या जो बचा खुचा साहस है वो भी खत्म हो जाएगा। वीडियो इतना खतरनाक, इतना कड़वा वीडियो है, प्लीज़ वॉच that. तो ये सब कार्रवाई चलेगी। 27 तारीख को प्रिंसिपल साहब के पास आया एक ऐसा बच्चा जिसका अभी मेडिकल क्लियर नहीं हुआ है, और वो प्रिंसिपल साहब के पास आया कि साहब थोड़ा वेट मेरा ज़्यादा है, 15 दिन दे दो मैं कम करके आ जाऊंगा। ये वैकेंसी Round 2 में अभी प्रिंसिपल साहब रिलीज नहीं करेगा, 15 दिन के लिए उस वैकेंसी को होल्ड किया जाएगा जब तक वो बच्चा दोबारा मेडिकल फिट होकर नहीं आ जाता। ये Round 2 के बजाय वैकेंसी कहाँ जाएगी, Round 3 में। मैं इतने कॉन्फिडेंटली इससे बोल रहा हूँ कि पिछले साल 4 ही राउंड हुए थे और मुझे बड़ा इंटरेस्ट आया ये सब पूरी <laughs> इनकी जानकारियां लेते हुए। डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट कहाँ है जी? डॉक्यूमेंट की लिस्ट भी यही है, वो भी दिखाते हैं आपको। ये जो आप देखेंगे यहाँ पर तो एक काउंसलिंग प्रोसेस में नीचे यहाँ दिया हुआ है लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स। यहाँ खोलेंगे, उससे पहले ये खुल नहीं रहे थे। Any other document school are preparing, ये रहे list of documents as per format PDF download ये वो। और ये कहीं अगर नहीं मिलता तो एसओपी में सारे के सारे दिए।
वहां भी नहीं मिलते तो आप स्कूल को मेल करें, वो एक लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट भेज देंगे, उसके हिसाब से टाइप करें, भर के ले जाएं। स्कूल में जब आप जाते हैं, आपका जाति प्रमाण पत्र बिल्कुल ओरिजिनल होना चाहिए, बच्चे का डेट ऑफ बर्थ ओरिजिनल होना चाहिए, किस क्लास में पढ़ रहा है वो ओरिजिनल होना चाहिए, बच्चे की फोटो, आधार कार्ड ये ओरिजिनल होना चाहिए। आपका आय प्रमाण पत्र है वो गलत बन गया, अब उन्होंने कहा तहसीलदार से बना के लाना, आपके ऑफिस से बना के ले आए, वो हेड क्लर्क साहब कहेंगे यार ये बना के दोबारा भेज देना, दस पंद्रह दिन का समय देंगे आपको, आपके दुश्मन नहीं है। सिंगल मदर है, वो डाइवोर्स के पेपर नहीं अभी साइन हुए, बच्चे के पिता के नाम में एक एफिडेविट बनवा लो कि मैं एक मेरा डाइवोर्स प्रोसीडिंग चल रही है और मैं ये कागज़ लगा रही हूँ और इसको सत्यापित वो नोटिस आप कर देंगे, वो एक्सेप्ट हो जाता है। ये सब चीज़ों के लिए सबके लिए लीगल आपका है। और कोई ऐसी समस्या है, जैसे ही हेड क्लर्क साहब का आपको फ़ोन आता है, उनके ईमेल आईडी पे आप अपनी समस्या लिख भेजें, वो सही व्यक्ति हैं आपको बताने के लिए। कर्नल अमरदीप तो कभी sainik school में गए नहीं, घूमने में बहुत सारे sainik school में गया हूँ, लेकिन मैं पढ़ा नहीं हूँ वहाँ पर। मेरे परिवार में काफ़ी सदस्य हैं जो sainik school के प्रोडक्ट है, लेकिन मैं नहीं हूँ। तो आप पर मुझे सेना का सिस्टम पता है ना, कैसे काम करते हैं। तो हर एक व्यक्ति आपके सपोर्ट के लिए खड़ा है। आई साइड का, नॉक नीज का, ये वो लोग मेरे से पूछते हैं कि सर मेरे बेटे का नॉक नीज है, इतना एंगल है। मैं इन्फेंट्री वाला हूँ जी, मेरे को ए के फोर्टी सेवन का रेट ऑफ फायर पूछो, कितने राउंड आते पूछो, कितनी रेंज पे दुश्मन को मैं मार सकता हूँ वो पूछो, ये सब मेरे काम है। इन्फेंट्री वालों को बेचारों के यही आता है, हम सबसे नीचे होता है फूड चेन में। आपके आसपास जो डॉक्टर रह रहे हैं, he is the most qualified. चाहिए एक एम बी बी एस के बाद जो बोलो सर ये फॉर्म है मेरा बच्चा, वो कहेगा दो सौ रुपये तो करके उन्होंने देखना है और आपके बच्चे को फिट कर देना है, बताना है कि थोड़ा सा इसमें लोचा है। फिर भी जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल है, जब जहाँ पर आपके बच्चे का मेडिकल होगा, वो सही जगह है मेडिकल फिट या अनफिट वो करने की। वहाँ पर आप डॉक्टर साहब से डिस्कस कर सकते हैं, थोड़ा भी प्यार ज़्यादा करते हैं इसलिए थोड़ा वजन बढ़ गया, कम कर लेगा बच्चा। तो ये आपने ध्यान रखना है। तो मेडिकल जब आपका कंप्लीट हो जाता है, केवल एक जो डाउटफुल हैं जो प्रिंसिपल साहब तक पहुंचते हैं, प्रिंसिपल साहब का डिसीजन मान्य होगा, वो कहेंगे भाई इसका स्पेशलिस्ट से चेक करो, वो लिख देंगे पर्ची, उस पर्ची के आधार पर एमएच में जाएंगे आप या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएंगे, दोबारा स्पेशलिस्ट उस आपके बच्चे को चेक करेगा और जो स्पेशलिस्ट ने लिखा होगा वो प्रिंसिपल साहब को मानना होगा, आपको भी मानना होगा। मेरा काम केवल वैकेंसी के बारे में बताना है कि ये वैकेंसी तब तक होल्ड पे रखी जाएगी, ये आपको ओपन वाले पूल में रिलीज नहीं की जाएगी। लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स यहाँ से सब लेके जाने, आप अपने आप पढ़े लिखे हैं, सब कुछ समझदार हैं। यहाँ नोटिस आता है जी, लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन है, गाइडलाइन एसओपी है, यहाँ हेल्प डेस्क है, कॉन्टैक्ट अस दिया हुआ है, ये दिया हुआ है जी, यहाँ पर आप चिट्ठी भी लिख सकते हैं। On e counselling contact any Sainik school. तो यहाँ पर sainik school को इसको क्लिक करेंगे तो sainik school का आ जाएगा, किस स्कूल से आपने संपर्क करना, सब कुछ यहाँ दिया हुआ है। हर sainik school का कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, हेल्पलाइन दिया हुआ है। मेरे को कॉल करने के बजाय अगर आप इसमें से किसी मोबाइल नंबर पे मैसेज या कॉल कर देंगे तो बहुत ही लाभ होगा, पर आप कर नहीं रहे। प्रॉब्लम इज दैट. अब आता है जी न्यू sainik school, हम भेजें कि नहीं भेजें।
ये भी चॉइस आपकी है जी, मैं उसमें बताने वाला कोई नहीं हूँ। उसका कारण ये है कि मैं न्यू sainik school भी नहीं गया हूँ, ना ही मैं किसी न्यू sainik school का प्रमोशन कर रहा हूँ, ना ही मुझे कोई शौक है। मैं केवल जानकारी दे रहा हूँ। मेरी जानकारी पाके आप गलत डिसीजन लेते हैं उसकी जिम्मेदारी आपके। डिस्क्लेमर लिखा हुआ है, ये वीडियो केवल इन्फॉर्मेशन के लिए है, अपनी अकल लगानी है आपने। न्यू sainik school ज्वाइन करें या नहीं करें, एक वीडियो है, वो पक्का देख लीजिए। कई रीजन हैं कि जो पुराने sainik school हैं ये स्टेट गवर्नमेंट के अधीन हैं और न्यू sainik school हैं वो प्राइवेट हैं। यहाँ पर सौ रुपये लाने के लिए स्टेट गवर्नमेंट से फाइल मूव होती है, यहाँ पर सीधे सीधे उनके पास पैसे हैं। फिर ये पैसे हैं तो पैसा लेंगे भी आपसे, वहाँ थोड़ा सब्सिडी है। स्कॉलरशिप में लोगों का डाउट है, आपको अपनी होम स्टेट में स्कॉलरशिप लागू है, आउटसाइड स्टेट में केवल एक बिहार स्टेट का मैंने पढ़ा है जो दूसरे स्कूल में बच्चे को सात आठ हज़ार रुपये साल का देते हैं। लेकिन अगर आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन है तो आपने अपने ही प्रदेश के sainik school में जाते हैं तब वहाँ पर स्कॉलरशिप लागू है, बाकी स्कूलों में नहीं है, ये भी ध्यान रखना है। फौजी हैं, सर मेरा बच्चा Sainik school so and so में हो गया और आरएमएस में हो गया, आंखें बंद करके आरएमएस भेज दो। कारण आरएमएस में आपके बच्चे की पूरे साल की ट्यूशन फी है बारह हजार रुपये और sainik school में ये सारा फीस था वन पॉइंट फाइव लाख, एक लाख तीस हजार। अगर सात साल आप उसके नाम पे एसआईपी में लगाते हैं, म्यूचुअल फंड खरीदते हैं, वो बारह पंद्रह लाख बारहवीं करते करते तो उसका ये हो जाएगा, इतना बड़ा लखपति व्यक्ति बन जाएगा आपका बच्चा। डिसीजन लेने में क्या है, कई लोग कह रहे हैं मेरा अजमेर में हो गया और sainik school कालेकिरी में हो गया, मैं अजमेर भेज दूँ, क्योंकि सिविलियंस के लिए फीस इसकी आधी है, वन थर्ड है। तो sainik school एक महंगा एंटिटी है, न्यू sainik school सबसे महंगा है, लेकिन हर एक के साथ प्लसेज एंड माइनसेज हैं। उन प्लसेज माइनसेज की जिम्मेदारी आपकी है, मेरी नहीं है। मैं केवल बता रहा हूं कि आप, आप मत भेजो, मत भेजिए। आपके बच्चे ने एग्जाम क्लियर करा, शेर है, बहुत बढ़िया है, आगे एग्जाम में और अच्छा करेगा। मैं तो अगर दिल से मेरा पूछा जाए, मैं हर एक को रिकमेंड करूंगा कि sainik school नौवीं से भेजना है। बच्चा मजबूत है, थोड़ा मेंटली भी स्टेबल है, साइकोलॉजिकली स्टेबल है, फिजिकली थोड़ा भर जाता है बदन, वो थोड़ा टफनेस कर सकता है। छठी का बच्चा दस साल का बहुत ही छोटा है और वहाँ अगर वो सही सेट नहीं हुआ तो फिर लेफ्ट राइट हो जाएगा, वो ज़रा घबरा जाएगा, उसका रहा सा कॉन्फिडेंस भी चल जाएगा और उस समय कष्ट झेलने की थोड़ा जो मादा है वो कम होता है। नौवीं वाला बच्चा गुंडा है। तो ये मेरे थॉट्स हैं, अपने <laughs> पर्सनल थॉट्स हैं। तो ये आपने सारी चीज़ें ध्यान रखनी है। इस वीडियो का टाइटल हम देने वाले हैं कि Sainik School round 1 और राउंड 2 में ध्यान देने वाली बातें, ये पक्का वो आपको अट्रैक्ट करेगा, ऐसे खींच के ले आएगा। तो मैं प्रमोशनल भी कर देता हूँ। 15 अप्रैल यानी परसों से हमारा क्लास 6 का नया बैच शुरू हो रहा है sainik school का, आर आई एम सी का क्रैश कोर्स शुरू होने वाला है। पक्का अगर आप इन दोनों के लिए कर रहे हैं तो करिए। कई कह रहे हैं मेरा बच्चा चौथी में, अरे यार पहले एक वीडियो कोर्स कर लो, पांचवी में ही उसको पढ़ाइए। चौथी क्लास में तो तीसरी से चौथी में अभी भी गया, उसके जो मेंटल स्टेटस थर्ड पास ही है, He is just going to class fourth, उसको आप इन्फॉर्मेशन ओवरलोड से मत मारो। कोई भी इंस्टीट्यूट कहता है दो साल sainik school की तैयारी करें, वो डेढ़ डेढ़ सौ नंबर लाए सबके बच्चे। वो लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न होता है, ज़्यादा करोगे उसका इफेक्ट कम होने लगता है, वो भी आपने ध्यान रखना है। एक साल घर में पढ़ सकता है बच्चा, कोई मेरे पास भी लाने की आवश्यकता नहीं। अपने एक ऐप पे है, हज़ार बारह सौ रुपये का कंटेंट है, वो डाउनलोड कर लो और अपने आप पढ़ा लो, बेस्ट है वो। लाएंगे, मेरा ऑफलाइन चल रहा है। अगर आपका बच्चा <laughs> आपके हाथ से निकल रहा है, जैसे मैडम ने बताया कि मेरी क्लास वन में है बच्ची, हाथ से निकल गई है, तो ऐसे अगर हैं तो रंग ढंग और आपके पास पैसे हैं तो पक्का ऑफलाइन में लेके आइए, फीस दीजिए और हमारे साथ बच्चे को रहने का मौका दीजिए, उसको थोड़ा सीखने का मिलेगा, पक्का ऑफलाइन के फ़ायदे लगे। लेकिन वो महंगा है, वो करने से पहले, देहरादून आने से पहले यहाँ आके रोनी सूरत बना के मेरे पास है, मैं फीस से डील ही नहीं करता हूँ, वो अलग एजेंसी काम कर रही है। लेकिन वो पहले बता रहे हैं हम आपको, ऑनलाइन कोर्स है, पक्का पच्चीस तीस हज़ार रुपये लेते हैं हम साल के, सस्ता वो भी नहीं है, उससे अच्छा वीडियो कोर्स है, वो हज़ार बारह सौ रुपये में सारा काम खत्म, वो भी नहीं करना है। यूट्यूब पे लाइव क्लासेस चल रही है, लोग अभी भी मेरे से पूछता रहे यूट्यूब चैनल पे लाइव ढूंढो, अपने आप मिल जाएगा, हमारे चैनल पे जाना है आपको, कई और चैनल भी है वो भी ऐसे कर रहे हैं, आप वहाँ से पढ़ लो। हर व्यक्ति आपकी मदद करने की कोशिश कर रहा है, हर एक व्यक्ति का एक बिजनेस इंटरेस्ट है। हमारा बिजनेस इंटरेस्ट बीस परसेंट है, अस्सी परसेंट नहीं है, होना फिफ्टी परसेंट चाहिए। लेकिन मैं सारी जो जानकारी दे रहा हूँ इसके कोई चार्जेस नहीं है, जो आप मेरे से संपर्क करते हैं उसके कोई चार्ज नहीं है। मैं जो जवाब देता हूँ मैं आपसे कुछ भी नहीं चाह रहा, आपकी अटेंशन चाहता हूँ। And please have faith in yourself, have faith in the higher powers की जो होगा ठीक होगा। आपका बच्चा एक सौ दो नंबर लाया वो बहुत बढ़िया है, आपका बच्चा तीन सौ लाया वो भी बढ़िया है। तो ये बच्चे का कोई रेटिंग नहीं है, एक स्कूल में हो गया कि नहीं हो गया। और हाय तौबा मची हुई है, हम तो बहुत चिंतित हैं, बहुत टेंस हैं। वो अभी बच्चा दस साल का क्या टेंशन है आपको, और नौवीं में दे देगा, नहीं होगा एनडीए का दे देगा। महाराष्ट्र वाले हैं, नहीं भेजना sainik school, वो एसपीआई औरंगाबाद के लिए ट्राई करो। मैं केवी से एनडीए गया, कई लोग हैं जो गवर्नमेंट स्कूल पढ़ के एनडीए आ गए। एनडीए को इतना भी हवा नहीं है, आप अगर सही स्ट्रैटेजी से तैयारी करेंगे, वो मेरा जो वीडियो है sainik school से एनडीए तक का वो देख लो, लिखे S S to N D A colonel Amardeep, वो यूट्यूब पे सर्च करेंगे वो एक ही वीडियो आएगा, एक घंटा तैंतीस मिनट का वीडियो है। उसका अभी टोटल अगर एवरेज टाइम व्यूइंग का है सात मिनट, मतलब जिस जिसने देखा सात ही मिनट है एवरेज टाइम। आप अपने दिल के अंदर झांक के देखिए कि आप रील्स देखते हैं और वो वीडियो जो काम का वो नहीं देख रहे हैं। और हम कंफ्यूजन नहीं करते हैं। और आपकी समस्याएं हैं, नंबर मैं फिर यहाँ लिख देता हूँ, मैं भी बहुत बहादुर हूँ, seven four one seven six five double six double three. कुछ शेयरों की मैं तवज्जो चाहूँगा। <clears throat> कल पाँच सौ सोलह मिस्ड कॉल्स हैं, जबकि मैंने लिखा है इस पर केवल और केवल व्हाट्सएप करना है, हम जवाब देंगे, हमें एक या दो दिन का समय लगता है, पर जवाब पक्का देंगे। एक आधा कोई छूट गया फिर दोबारा मैसेज कर दो, आप थोड़ी आप भी पेशेंस रखिए।
हमें मौका दीजिए, लेकिन please use WhatsApp because that is much easier way of communication. मैंने बता दिया हमारा बैच शुरू, और अगला बैच जो है वो पहली मई से स्टार्ट होगा। Sainik School का क्लास सिक्स का भी, क्लास नाइन का भी। इस नंबर पर आप जो भी क्वेरी करेंगे, हमारी टीम केवल उन्हीं को कॉल करती है जो कहते हैं कि हम आपका बैच लेना चाहते हैं, हम जानकारी चाहते हैं। बाकी आप जितना मर्जी व्हाट्सएप करते रहे, हमारे पास नहीं है समय आपसे बात करने का, बिना बात के आपको तंग करने का, नहीं करते भी नहीं। तो this is how we do things and this is how I want you to understand कि ये सारी जानकारी जब Round 2 का कट ऑफ लिस्ट आएगा, जब उसका सीट मैट्रिक्स आ जाएगा, हर एक का कट ऑफ देख लीजिए, कट ऑफ भी ऊपर नीचे होता रहेगा। मान लीजिए कट ऑफ अभी लास्ट बच्चा गया, उसने ज्वाइन ही नहीं किया, तो कट ऑफ ऊपर चल जाएगा। आपने ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है और ये सब चीज़ें कब क्लियर होंगी? ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल के बाद, जब प्रिंसिपल साहब दबा देंगे बटन कि भाई इतनी सीट्स रिलीज कर दी हमने। फिर एनटीए कंपाइल करेगा तीन चार दिन, फिर तीन चार दिन साइट डाउन लगेगी, तो ये इस प्रकार सिस्टम चलता रहेगा। अभी डेटा कम हो जाएगा, सेकेंड राउंड में काफ़ी स्टेबिलिटी आ जाती है सिस्टम में, उतना आप भी सरकार के साथ एडजस्ट करें। That is all in this video. Thank you, bye bye and जय हिंद।